क्या आपने कभी ये हवा में उड़ने वाली नल को देखा है और क्या आपको पता है कि ये नल हवा में उड़ कैसे रहा है या फिर इसके अंदर से जो पानी निखल रहा है वो आग कहां से रहा है और दोस्तों क्या आपको पता है कि इस दुनिया में जो फ्लावर मिलती है उन में इंट्रेस्ट रखते हैं तो हमारे इस वीडियो को पूरा जरूर देखें फैक्ट नमबर टेन दोस्तों आप सब ध्यान से इस लड़की को देखिए इसे देखकर आपको शायद ये लग रहा है कि किसी ने फॉटो खीच कर रखी है और ये फॉटो बेहती खुबसूरत है लेकिन अगर मैं आपको बताओं कि ये कोई फॉटो नहीं बलकि हैंडमेड पेंटिंग है क्योंकि इसे एक चाइनिज आर्टिस्ट ली जुआंग द्वारा बनाया गया है और ये दुनिया की सबसे खुबसरत पेंटिंगों में से एक है क्योंकि अगर आप इस पेंटिंग के ऊपर जाकर पानी उबालना चालू कर देतों दोस्तो यहां पर चिंता करने वाली तो कोई बात नहीं है क्योंकि एवरेस्ट पानी उबालना शुरू कर देगा और वो भी 71 डिगरी सेल्सियस में ही क्योंकि एवरेस्ट के ऊपर एटमसफरिक प्रिशर बहत कम होता है और इसी वज़े से पानी कम टेंपरेचर में ही उबलना शुरू हो जाएगा। अगला फैक्ट यानि की फैक्ट नमबर एड दोस्तो हम इनसान एक बार में बीना थके कितने माईल चल या फिर दौर सकते हैं। आप कहेंगे एक किलो मेटर, दो किलो मेटर या फिर पांच किलो मेटर और मैं अबे जिस प्रानी की बात करने जा रहा हूँ वो बीना थके हजारों किलो मेटर तक चल सकता है। या कहलो तैर सकता है उस प्राणी का नाम है टाइगर शर्क जो की बिना रुके हमेशा तैरते रहता है दोस्तो नॉर्मली क्या होता है कि कई सारी कीडे मकोडे से हम इंसानों को बहुत सारे तकलीफे आनी शुरू हो जाती है सबोस आप सो रहे हैं और आपके शरीर के उपर से कीड़ा रेंग कर जाए तो अगले सुबह आपको वहाँ पर रैशेश दिखाई देंगे और उसको ठीक होने में कई दिन लग जाते हैं लेकिन अभी हम जिस कीड़े की बात करने जा रहे हैं वो अगर इंसानों के शरीर के उपर से रेंग कर जाए तो इंसानों के कई सारे ऐलर्जी रैशेश ठीक हो जाते हैं और वो किड़ा है Leaf Beetle, जो कि इंसानों के बहुत सारे दिक्कतों को दूर करने में मदद करता है। तो है ना ये अच्छा किड़ा? Fact No.6, दोस्तों आप सबको बारिश कितना पसंद है? बहुत पसंद है ना? जहाँ पर पानी की बूंदे आसमान से गिरती हैं, तो हमें अंदर से बहुत सुकून मिलता है। लेकिन अगर मैं आपको बताओं कि इस पानी के बूंदों को इटो से रिप्लिस कर दें, तो क्या होगा? जी हाँ दोस्तो, सन 1886 में केंटूकी में इटो की बरसात हुई थी, तो अभी आप बताएं कि क्या अभी भी आप खुले आसमान में खड़े रहना चाहेंगे? दोस्तो, हम सब इनसान कभी ना कभी गलतिया जरूर करते हैं, चाहे वो छोटा हो या बड़ा, लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि यही इनसानों की एक गलती की वज़े से पूरी की पूरी एक लेक धर्ती में सवा गई थी? अगर आप नहीं जानते तो मैं आपको बता दूं कि सन 1980 में एमरीका के एक टेक्सेको नाम के कमपनी ओयल और गैस की खोज में एमरीका के पायनिर लेक के पास खुदाई कर रही थी, ये खुदाई असल में एक सॉल्ट माइन में हो रही थी, जो इस लेक के नीचे स्थित थ लेकिन गलती से एक ड्रिलिंग गलत लोकेशन पे हो गई थी, जिससे की नमक का एक बड़ा परत खिसक गया और इसी के वज़ा से वहाँ एक बड़ा सा खड़ा बन गया और सब कुछ उस खड़े में समाने लगा, और उस होल में 13 बिलियन लिटर पानी, एक ड्रिलिंग प् और उसकी कीमत कितनी होती है? दोस्तो उस फूल का नाम है जूलियट रोस और इस फूल की एक पीस की कीमत है 3 मिलियन डॉलर, इंडियन करिंसी में करीब 21 करो रुपए, तो आप अभी कहेंगे कि हाँ, मानते हैं कि इसका स्मेल और खुबसूरती लाजवाब है, लेकिन फिर दोस्तो हमें टाइम कितना हो रहा है, ये समझने के लिए घरी देखना पड़ता है, और अतीत में हम सूरज की लोकेशन वाइस टाइम को समझते थे, लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि कुट्टे, जो आपके घर में या फिर घर के आसपस रहते हैं, वो सून कर ही बता दें कि टाइम कितना हो रहा है, हाँ इसके लिए आपको बस कुट्टे की भासा को समझना पड़ेगा, दोस्तो जब आप पैदा हुए थे, तब आपका वजन कितना था, एक किलो, डेड़ किलो, या फिर दो किलो, एकिन क्या आप जानते हैं कि दुनिया की सबसे ज्यादा वजन वाली न्यूबॉर्ण बेबी का वजन कितना था? अगर आप नहीं जानते हैं, तो बता दू कि दुनिया की सबसे ज्यादा वजन वाली न्यूबॉर्ण बेबी का वजन था आट किलो, और अभी तक कोई भी उस रिकॉर्ड को तोड़ नहीं पाया है, चलिए दोस्तो हमारे आज के वीडियो का आखरी फैक्ट को देख लेते हैं, फैक्ट नमर वन, दोस्तो आपने ऐसी बहुत सारी तस्वीरे या फिर वीडियो देखी होंगी, जहां पर आपको दिखाई देगा कि नल से पानी निकल रही है, लेकिन नल का कोई एंड नहीं है, मतलब नल पूरा हव असल में यहां पर नल के सामने के हिस्ते से एक पाइप नीचे की ओर जा रहा है, और इसके साइट से पानी गिर रहा है, तो आपको समझ में नहीं आ रहा है कि असल में हो क्या रहा है, इसके इलावा इसके अंदर जो स्टील का पाइप है, वो पाइप सॉलिड नहीं है, या पिर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक और जादा से जादा शेर जरूर करें और जिन लोगों ने अभी तक हमारे फेस्बुक बेज ब्रीधिंग नोलेज को फोलो नहीं कि आवो तुरंत फोलो कर दें तो फिर मिलेंगे आपके साथ अगले वीडियो में तब तक के लिए अलविदा